नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत आप सभी का हम सबके अपने यूट्यूब चैनल गुरुजी का स्कूल में हमार पास कुछ ओड जोइनिंग लेटर्स आया है यह इनका अंदर का लेटर है प्रिंसिबल चीफ कमिशनर आप इंकम टेक्स बिहार एंड चाहरकंड ठीक है पतना ओफिसे इनका बागी वही डिटेल्स है जो आइस दूसल सभी में होती हैं और इनको क्या क्या लेकर जाना क्या क्या प्रोड्यूस करना है बहुत सभी डेटेल इनका यह उसका उसक्ता है कि यह इनका रह्या और क्रण होता है और यह बनता है और क्या उसका फोर्मेट होता है वह देखते हैं यह attestation form आयें मैंने एक्स्प्रेंड कर रख था एक वीडियो में कि कैसे आपको attestation form बढ़ने हैं कैसे complete करने हैं और कहां पर आपको क्या-क्या बढ़ना है वो complete वीडियो है चैनल पर काफी फिर भी पूछते हैं कि बता दो सब्ड़ों कैसे बढ़ना है तो आपकी help के लिए अपको कि कहां से क्या बढ़ना है और वह आपको क्रेक्ट ही बढ़नी है कोई वीचीज आपको फोल्स में बढ़नी है तो यह उसका छोटा सा नमून है अटेस्टेशन फॉम का और अभी देखते हैं आगे जो आपका किस फॉर्मैट में बनता है तो किसी केंडिट ने आपका मेडिकल सर्टिपेट वह बनवा लिया है इन्होंने परसनल डिटेल्स अपनी हाइड किये और यह आरा से हैं ठीक है और इनकम टेक्स बिहार में हुआ ह है और इंकम टेक्स के लिए ही इन्होंने अपना मेडिकल सर्टिपेट बनवाया है तो सिंपल कैसे बनता है आपका नाम बगार होते हैं आपका एड्रेस होता है ठीक है आइडियो वेर्वाई कंफिर्म दाइव एग्जामनें यह डोक्टर की तरफ से है और उन्होंका स्ले इन्होंने की यह है और यहां पर केंड़ेट का डिकलरेशन है और सिंपल ऐसे होता है सिंपल सा होता है वो आपके बोडि चեखक गरते हैं ये वौड़ेशर गखर आपनी थोड़ा च्रह सबस्क्राइब करते हैं जब आपके इसमें परेड़ी करेदैज के कंड़ेट सालाओड हैं बागी तो वो यह बहुडर रहते हैं इसमें आपकोई सीरिस बीमारी नहीं हों चाहिए लाइक थ्रेटनिंग बीमारी नहीं हों चाहिए इसमें बाकी सब अलाउड है कि कह और कुछ देखते हैं आपके कुछ और जोनिंग लैटर्स आये हैं वह भी देखते हैं कि यह अटेस्टेशन फोम है और एक मिनिट रुकिए यह विशाल जी का हुआ था ठीक है और गर्मेंट ऑफ इंडिया मिनिस्ट्रिफ अगरिकल्चर और फार्मार्स वेल्टेर में कि MTS में यह 16 जून की डेट है और आज 19 जून जल्दी आगया में भी इमेल्स आया उनको यह अटेश्टेशन फोम दिया हुए उनका साथ अटेश्ट वो अलग होगा वो इन्होंने बेजा नहीं है और वो तीन कोपीस भेजने हैं इनको और बीस दिन के अंदर बेजनी है जब ही जैसे इनको यह लेटर रेसी हो आउस के बीस दिन के अंदर भेजनी है यानि कि मतर अभी इस दिन में भेज वो काफी दिन होते इतने में तो बन जाता सब Medical Certificate Candidates Statement Cum Declaration and Crector's Verification Forming and Closed Format बाकि यह सभी चीज़े है और नीचे Medical Certificate है ठीक है Medical Certificate के लिए रिवार्डिंग यह आपके CMO को या Civil Services या Medical Superintendent को लेटर है कि आप इनका Medical Examination कीजिए SSC के तहतीन की नोकरों लगी है Ministry of Agriculture and Farmers Welfare Department of Agriculture Corporation and Farmers Welfare on the basis of the result of this this exam and यह है Medical Format चीक है Ministry of Science and Technology का यह लेटर ठीक है Department of Science and Technology यह टेक्नोलजी भावन न्यू महरोली रोड न्यू देली मिलनी सभी वही है आपके आसपास में वही एस उसल लाइन शुरुवात में की इनका MTS के तोर पे इस Department में सेलेक्शन हुआ है SST का एक्जाम है 2220,200 ग्रेट वह और यह सभी अथान्सो ग्रेट पे की जौब है पे बनने है And I am directed to say that on the basis of multi-dasking staff exam 2019 conducted by SSC you are being considered provisionally for appointment Provisionally वही होता probation period होता है और बीच में अगर आपको कोई documents ने दिकक पाय जाती है आपका behavior आगे गड़वर में रहता है तो तब दिक्कत आती है, submit the willingness to accept the appointment to this department via email और email से आप ये भेज सकते हैं 27 जून तक उसके बाद नहीं, उससे पहले पहले भेजना है और या email या speedpost आप भेज सकते हैं ठीक, you will be called for document verification document verification के लिए बुलाया जाएगा, you will be required to submit और फिर बाद में आपको बुलाया जाएगा, email से भेजने के बाद जब ये accept हो जाएंगे जो आपका attestation form है, या identity certificate है, या medical format है और बाकि सभी जैसे ये accept हो जाते हैं, तो आपको बाद में original document के साथ बुलाया जाता है और different department का different processor है, किसे में साथ की साथ बुला लेते हैं और साथ की साथ में भी joining भी दे दे और किसे में थोड़े लेट भी बुलाते हैं और ये आपका attestation form है इनके साथ जो आए है, ये identity certificate and to be filled by the office, कुछ office details बहुती है, character certificate जो बनता है और ये मने explain का रखा कि भी कौन सा आपको guestage officer कराना है, कौन सा आपको SDM या DM या senior officer से ही कराना है and ठीक है, at least 6 months at that time of the signing the certificate और ये सभी आपके declaration to be obtained from the new entrance to the government service और ये शायद marriage declaration form है, कि आपको शादी हुई है या नहीं हुई, अगर हुई है तो आप unmarried हो, widow हो रहो हो या widow हो, या फिर अगर आपका शादी हुई है, तो आप से के एक से ज़्यादा स्पोज नहीं होने चाहिए, यानि कि आपका husband या wife, आप male या female जो भी हो, उस case में एक से ज़्यादा नहीं होने चाहिए अगर आपकी शादी हो चुकी है, और उससे अलग कोई contract marriage नहीं होने चाहिए, ठीक है, किसे से रहेगा कोई रिष्टा नहीं होने चाहिए, मतलब medical, sorry, आपका certificate है, med certificate, इनी चाहिए, textation form है, वही सभी आपके formalities है, जो as usual, बाकी सभी formats में देखने को मिलिये, बाकी सभी joining letters में में देखने को मिलिये, so that's all for today's video, hope so आपको वीडियो अच्छे लगी होगी हो, like and share कर दे, channel को subscribe करके bell icon दबाले, हमारा second channel भी है, जिस पे आपको मेरे father मिलेंगे, जिस पे आपको मेरे sister मिलेंगे, और मैं भी मिलुगा, वहाँ पे आपको motivational videos, healthy videos, and different life changing videos, and entertainment videos आपको मिलते रहेंगी, so वो second channel भी जुरूर विजिट करें, उसका link आपको नीचे description box में मिल जाएगा, तो आप जुरूर विजिट करें, गुरूजी की दुनिय help, take care of your family, your friend, bye bye, dhanavaad, share in.